आज हम सीखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएं ज्ञात करना। अमित और निशा दो संख्याओं के बीच कितनी संख्याएं हैं यह ज्ञात करने का खेल खेल रहे थे। अमित ने पूछा, दो और छह में कितनी पूर्ण संख्याएं यानी होल नंबर्स हैं? जवाब प्राप्त करने के लिए निशा ने दो से छह तक पूर्ण संख्याएं लिखी और दो और छह को छोड़कर बची संख्याओं की गिनती की और उसने जवाब दिया, दो और छह के बीच तीन पूर्ण संख्याएं हैं। अब निशा की बारी थी। निशा ने पूछा, ऋण पांच और शून्य के बीच कितने पूर्णांक हैं? जवाब प्राप्त करने के लिए अमित ने ऋण पांच और शून्य को छोड़कर इनके बीच की संख्याओं ऋण चार, ऋण तीन, ऋण दो और ऋण एक की गिनती की और जवाब दिया चार। इतने में वहां उनकी बड़ी बहन सरिता आ गई। खेल को अधिक रोचक बनाने के लिए उसने दोनों को सवाल पूछा, एक और दो इन दो पूर्णांकों के बीच कितने पूर्णांक हैं? निशा और अमित यह जानते थे कि एक और दो क्रमागत पूर्णांक यानी कॉन्सेक्यूटिव इंटीजर्स है, इसलिए इनके बीच कोई भी पूर्णांक नहीं आ सकता। इसलिए उन्होंने जवाब दिया एक भी नहीं, यानी कि शून्य। इस पर सरिता ने कहा, बिल्कुल सही। फिर सरिता ने पूछा, अब बताइए एक बटे सात और दो बटे सात के बीच कितनी परिमेय संख्याएं हैं? अमित और निशा ने देखा दोनों परिमेय संख्याओं का हर बराबर है और अंश क्रमागत पूर्णांक है, इसलिए दोनों ने सोचा कि इनके बीच कोई भी परिमेय संख्या नहीं आएगी। इस तरह से दोनों ने जवाब दिया, कोई भी नहीं। मुस्कुराते हुए सरिता बोली, आप दोनों गलत हैं, इनके बीच कई सारी परिमेय संख्याएं हैं। जैसे अगर हम एक बटे सात और दो बटे सात के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करेंगे तो हमें इनकी तुल्य परिमेय संख्याएं दो बटे चौदह और चार बटे चौदह प्राप्त होगी। अब यहाँ तीन बटे चौदह इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या है, यानी कि दो बटे चौदह तीन बटे चौदह से छोटी है और तीन बटे चौदह चार बटे चौदह से छोटी है। इसी तरह अगर हम दोनों परिमेय संख्याओं के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा करेंगे तो हमें इनकी तुल्य परिमेय संख्याएं प्राप्त होगी तीन बटे इक्कीस और छह बटे इक्कीस। अब इन दोनों परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएं हैं चार बटे इक्कीस और पांच बटे इक्कीस, जहां तीन बटे इक्कीस चार बटे इक्कीस से छोटी है और चार बटे इक्कीस पांच बटे इक्कीस से छोटी है, पांच बटे इक्कीस छह बटे इक्कीस से छोटी है।
इसी तरह अगर इनके अंश और हर दोनों को दस से गुणा करेंगे तो हमें इनकी तुल्य परिमेय संख्याएं प्राप्त होगी दस बटे सत्तर और बीस बटे सत्तर। अब हमें इनके बीच की परिमेय संख्याएं इस प्रकार प्राप्त होंगी। इसी प्रकार एक बटे सात और दो बटे सात के बीच कई सारी परिमेय संख्याएं ज्ञात की जा सकती है। इस उदाहरण से हमें पता चलता है कि दो पूर्णांकों के बीच भले ही पूर्णांक की संख्या सीमित यानी फाइनाइट हो, लेकिन दो परिमेय संख्याओं के बीच जितनी चाहे उतनी परिमेय संख्याएं ज्ञात की जा सकती है। यानी कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित रूप से अनेक यानी इनफाइनाइट परिमेय संख्याएं ज्ञात की जा सकती है। अब मान लीजिए हमें ऋण छह बटे नौ और ऋण चार बटे सात के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। क्या आप बता सकते हैं इनके बीच की परिमेय संख्याएं कैसे ज्ञात की जा सकती है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, पहले हमें इनके हर बराबर करने होंगे। क्योंकि नौ और सात का लस तिरसठ है, इसलिए हम दोनों परिमेय संख्याओं का हर तिरसठ करेंगे। इसके लिए हम ऋण छह बटे नौ के अंश और हर को सात से गुणा करेंगे और ऋण चार बटे सात के अंश और हर को नौ से गुणा करेंगे। इससे हमें ऋण छह बटे नौ की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण बयालीस बटे तिरसठ और ऋण चार बटे सात की तुल्य परिमेय संख्या ज्ञात होगी ऋण छत्तीस बटे तिरसठ। यहाँ ऋण छत्तीस बटे तिरसठ ऋण बयालीस बटे तिरसठ से बड़ी है, क्योंकि संख्या रेखा पर ऋण छत्तीस बटे तिरसठ ऋण बयालीस बटे तिरसठ के दाईं ओर है। या हम यह भी कह सकते हैं कि ऋण छत्तीस बटे तिरसठ ऋण बयालीस बटे तिरसठ की तुलना में शून्य के अधिक पास है। इस तरह से अब हम दोनों परिमेय संख्याओं के बीच इस प्रकार से परिमेय संख्याएं लिख सकते हैं। जरा सोचिए, दो संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएं ज्ञात करने के लिए क्या हम संख्या रेखा का प्रयोग कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, हम संख्या रेखा का प्रयोग भी कर सकते हैं। जैसे अगर हमें ऋण तीन बटे दो और ऋण छह बटे पाँच के बीच की परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी होगी तो हम पता करेंगे संख्या रेखा पर इन दोनों संख्याओं का स्थान कहाँ है और फिर हम देखेंगे इनके बीच कौन सी परिमेय संख्याएं आती है। इसे हम अगले वीडियो में और अच्छे से जानेंगे। तो आज हमने सीखा दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएं ज्ञात करना। अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ उदाहरणों को हल करेंगे।